Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक जबरदस्त और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे Sajid Tarar साहब को, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट हैं। वो है तो पाकिस्तानी मूल के, पर वो अमेरिका में रहते हैं। और खास बात यह है कि हाल ही में वो अभी हमारे प्यारे देश भारत से लौट कर गए हैं। तो जानेंगे उनका भारत का एक्सपीरियंस कैसा रहा और भारतीयों के बारे में वो क्या विचार रखते हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
चंडीगढ़, इंदौर और वहां से फिर आप अबू धाबी और दुबई आए। तो हमने आप समझा कि आप बड़े थके भी होंगे और बड़ी कंसेक्टिव ट्रैवलिंग थी, तो आपको तंग नहीं किया। और मैं चाहता था कि जो आपके आखिरी दिन इंडिया में गुजरे एंड then वो आप बाप्स मंदिर में भी गए अबू धाबी में, एंड then दुबई में भी आपने काफ़ी कल्चर देखा। ज़रा हमसे ये आखिरी जो आपका ट्रिप था, आखिरी दिनों का जो ट्रिप था, इसके एक्सपीरियंसेस शेयर करें। What kind of people you met, what kind of a culture you saw, बहुत सारी बिल्डिंग्स आपने देखी। Please do share with us sir.
Cheema साहब, मैं बल्कि अपने उस ट्रिप के आखिरी जो लम्हात है वो शेयर करना चाहूंगा और ख़ास कर ये बताना चाहूंगा कि इस दफ़ा मैं अमेरिका वापस आया हूं तो मेरी क्या फीलिंग्स थी। चीमा साहब, सबसे बड़ी बात तो ये है कि मेरा जो आखिरी लेग ऑफ द ट्रिप था, I went to Harmandir Sahib, to Amritsar, और उसके बाद वहां से जब वापस आए तो न्यू दिल्ली में and we flew from there. मेरा एक्सपीरियंस इस दफा न्यू दिल्ली एयरपोर्ट जब डिपार्चर था उसका उस बिजनेस लाउंज से हुआ, जो वो एक्सपीरियंस आपसे शेयर करना चाहूंगा। मैं अभी तक जितने एयरपोर्ट्स पे सबसे ज्यादा गया हूं, जो जिसको मैं सबसे ज्यादा लग्जरी कंसीडर करता हूं, लग्जूरियस कंसीडर करता था, वो कतर का जो था दोहा एयरपोर्ट का, उसका बिजनेस लाउंज को मैं समझता था कि that is an extreme of luxury. लेकिन मेरी आंखें बिल्कुल खुली की खुली रह गई जब मैंने न्यू दिल्ली के अंदर आ, उनका बिजनेस लाउंज देखा। तीन लाउंज थे, एक जो लाउंज था जिसमें आ, मैंने कुछ टाइम गुजारा, I was shocked कि उसके अंदर वर्किंग जिम उसके अंदर था, शावर्स थे मौजूद, स्लीपिंग पॉड्स थे उसके अंदर मौजूद, और ब्यूटीफुल थी, अमेजिंग। मैं I can express my feelings कि आप उसको देखकर ये अंदाजा लगाते हैं कि how how this country is moving forward to to compete to the rest of the world. बल्कि दे हैव अमेरिका, मैं अब उसको ये बिल्कुल uh, मेरे जानने वाले देखने वाले अक्सर ये कहते हैं कि पाकिस्तान के साथ भारत को कंपेयर ना किया करें। मैं समझता हूं वो बात उनकी काफी हद तक ठीक है। अब उनको कंपेयर मैंने कर, करूंगा वेस्टर्न सिविलाइजेशन के साथ, अमेरिका के साथ। अब जो मैंने दिल्ली एयरपोर्ट के ऊपर देखा है और जो चंडीगढ़ के अंदर चीजें मैंने देखी हैं चीमा साहब, वो चीजें अब अमेरिका के अंदर भी नहीं मौजूद। और मैं इस चीज का सबसे बड़ा नाकिद रहा हूं, इसका सबसे बड़ा सपोर्टर रहा हूं कि कौमें लीडर लीड करते हैं, लेकिन कौमों के अंदर एपेटाइट होनी चाहिए तरक्की की, उनके अंदर अर्ज होनी चाहिए, विल होनी चाहिए। और वो विल अब मुझे ईस्ट से नजर आ रही है, वो मुझे अब भारत से नजर आ रही है। भारत से पहले चाइना में थी, चाइना ने बड़े शॉर्ट पीरियड के अंदर तरक्की की। जब मैं यहाँ आर्टिकल पढ़ता था कि किस तरीके से चाइनीज स्टूडेंट चाइनीज इंस्टीट्यूशन से पढ़ के वापस जा रहे हैं, फिर मैंने ये आहिस्ता आहिस्ता पढ़ना शुरू किया कि भारत के स्टूडेंट जो है वो भारत यहाँ यूनिवर्सिटियों से पढ़ के वापस जा रहे हैं इस वक्त। बल्कि मुझे याद है कि अब से कुछ अर्सा पहले मैंने एक आर्टिकल पढ़ा जिसमें लिखा था ब्रेन ड्रेन की जगह brain returning back to India, जिसमें खासकर कनेडियन, अमेरिकन और ब्रिटिश जो भारतीय लोग थे, एक तो उनको पैकेजेस अच्छे मिल रहे हैं, अपनी फैमिलीज के साथ रहते हैं, और दूसरा ये है कि अपनी मर्जी की चीज है। खासकर चीमा साहब एक चीज शेयर करना चाहूंगा, मेरी तस्वीर हरमंदर साहब के साथ है। मेरे लिए सबसे बड़ा एक एक वाकया आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। मेरा ये तीसरा ट्रिप था हरमंदर साहब। हरमंदर साहब बड़ा स्पिरिचुअली मैं मेरे लिए सबसे ज्यादा उसमें जो फीलिंग्स होती हैं कि आपको पता है जो पंजाब की हमारी जो जट बरादरी है सारी, वी आर हमारी एंसेस्टर सारे सिख थे, तो उस वजह से स्पिरिचुअली हमारी बॉन्डेज है उस जगह के साथ। मैं जब तीन दफा गया हूं हरमंदर साहब, तीनों दफा अरदास का टाइम हुआ जब when I am inside the inside the Harmandir Sahib, which is considered very sacred in the in the Sikh religion. मेरे लिए इस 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 ऑनर और इस मेरे लिए बहुत बड़ी एजाज की बात है और बड़ा स्पिरिचुअल मोमेंट होता है। मैं बिलखसूस ये शेयर करना चाहूंगा ये एक बात। चीमा साहब, मैं चर्चेज में भी जाता रहता हूं, मंदिरों में भी जाता हूं, गुरुद्वारों में भी, मस्जिदों में भी, मैं उमरा भी हर दूसरे साल करने जाता हूं। जहां भी लोग इबादत कर रहे होते हैं, जहां भी लोग हम्बल होते हैं, वहां पे आपको you feel spirituality, you feel के you know there is something going on. तो exactly the same feelings I had when I was in Harmandir Sahib. फिर अमृतसर मैंने जो टाइम गुजारा, वापस आया और मैं एयरपोर्ट जिस तरह आपके साथ शेयर कर रहा था, तो उसके बाद जब अबू ज़बी आया, अबू ज़बी में भी मैंने देखा कि वहां पे बिलखसूस मुझे जाके वहां पे शेख जायद ग्रैंड मॉस्क देखने का मौका मिला। ब्यूटीफुल आर्किटेक्चर और लोगों का फ्लड फॉरेनर्स का और सारा मैग्निफिसेंट आर्किटेक्चर। उसके बाद मुझे मौका हासिल हुआ कि मैं बैप्स मंदिर गया।
आ, मेरी ख्वाहिश थी उसको देखने की जब से वो खुला है, मैं मुझे लकीली एक मौका मिला जाने का। तो उसमें जाके मैंने देखा, बल्कि मेरे साथ जसदीप साहब थे, उन्होंने बताया कि यहाँ पे जो पानी है वो गंगा जमुना से लाया गया है, पानी वहां रखा गया है। मूर्तियां सारी की सारी जो है वो भारत से बन के गई हैं। सात उसमें मुख्तलिफ एंगल्स उसमें लगाए गए हैं, जो सात एंगल सात गल्फ स्टेटों को रिप्रेजेंट करते हैं। तो मैंने वहां पे एक वो एक आए है वहां से, उससे भी मंदिर को का व्यू किया, उसको देखा। It was it was a marvellous structure मेरे ख्याल में। और उसके बाद और बड़ी दूर से नजर आता, मैं बिलखसूस शाम के वक्त गया था तो चारों तरफ से वो बड़ी दूर से नजर आता है। आ, मंदिर जो है it's worth seeing it. उसके बाद चीमा साहब वहां पे मैं मिरेकल गार्डन गया, जो कि डेजर्ट के अंदर उन्होंने लाइव पौधों के साथ जो आर्किटेक्चर है, हर जो उन्होंने गार्डन बनाया है वो भी देखने के लायक है। और उसके बाद मैं समय मैं उसके बाद दुबई वर्ल्ड के अंदर, जिसमें सारे मुल्कों को के उनके रेस्टोरेंट और दुकानें हैं, जिसके अंदर भारत का मैंने देखा बहुत बड़ा उनका पेविलियन था, पाकिस्तान के पेविलियन को मैंने देखा, अमेरिका के पेविलियन को देखा, एंजॉय किया। और जो दुबई का जो आ, मैंने खासकर जो चीजें नोटिस की अबू धाबी और दुबई के अंदर, पैसा जाहिर उनका है लेकिन दिमाग दूसरे लोगों का है, इमिग्रेंट्स का लगा है वहां पे। और जो मैंने उनकी बिल्डिंगें देखी हैं, डाउनटाउन देखे हैं, बिल्कुल इसी तरह लगता था जिस तरह you are in Star War. फिर उनके एयरपोर्ट जिस तरह आपको पहले ही पता है कि वो they are second to none. तो चीमा साहब, उसके बाद जो दो चार चीजें मैं शेयर करना चाहूंगा, मैं पहली दफा पैंतीस साल में अमेरिका आया हूं तो मायूस हुआ। मैं जब भी अमेरिका आता था पहले, चाहे मैं रशिया गया, चाहे मैं चाइना गया, चाहे मैं यूके यूरोप जाता था, वापस आता था तो I always used to have feelings कि I am I have landed to the best country on the planet. इस दफा मुझे जब मैंने लैंड किया है डलस एयरपोर्ट पे, तो मुझे लगा है जिस तरह मैं पचास साल पीछे आ गया। क्रिपलिंग स्ट्रक्चर, क्रिपलिंग स्ट्रक्चर। और मैं उस एक हंसी वाली चीज भी आपके साथ शेयर करना चाहूंगा कि आती दफा इमिग्रेशन जो है, इतिहाद पे मैं आया हूं तो इमिग्रेशन अबू धाबी के अंदर हो गई, तो वहां मेरी एटलीस्ट पंद्रह दफा पासपोर्ट चेक किया गया। हर जब भी आप टर्न लेते हैं, आगे बंदा खड़ा होता था, वो पासपोर्ट पूछता था। मैंने अज़राए मजाक मैंने कहा यार कि इतना पासपोर्ट क्यों चेक कर रहे हैं, पंद्रह लोग चेक कर रहे हैं। तो इमिग्रेशन का जो ऑफिसर था वो मुझे कहता because you are going to America. मैंने उसको कहा भाई मेरा पासपोर्ट पंद्रह दफा चेक कर लिया, मैक्सिको का बॉर्डर तो बिल्कुल खुला है, उधर तो जाते नहीं हो तुम। तीन लाख बंदा एक महीने में क्रॉस कर रहा है बॉर्डर, और यहां पे आप अबू धाबी में आपने पंद्रह दफा एयरपोर्ट के ऊपर मेरा पासपोर्ट चेक कर लिया। चुप कर गया था वो। उसके बाद जब मैं नीचे उतरा, दो दूसरी बात जो शेयर करना चाहूंगा चीमा साहब, मैंने जाके जो लगेज की कार्ट है वो मैंने न्यू दिल्ली ली, कोई उसके चार्जेस नहीं। अबू धाबी मैंने कार्ट ली, कोई चार्जेस नहीं। उतरता गया हूं मैं डलस एयरपोर्ट पे, छह डॉलर उन्होंने चार्ज किया कार्ट यूज करने, कार्ड डाल के मैंने छह डॉलर।
गुर्बत मुझे नजर आई है इस, इस वक्त। मैंने इस इस दफा मैं उतरा हूं एयरपोर्ट पे, अमेरिका गरीब नजर आया, यतीम नजर आया इस दफा मुझे अमेरिका फर्स्ट टाइम। और मैं आज भी I am heavy hearted because this is my I मैं किश्तियां जला के यहां आया था। This is the country, this is my kids country, this is my grandkids country. Directionless, helpless, leaderless, hopeless, hopeless. इनके बच्चे रिफ्यूज कर चुके हैं कि हमने तालीम हासिल नहीं करनी, ये रिफ्यूज कर चुके हैं हमने नहीं पढ़ना। मैं जहाज में बैठा, मैंने फॉक्स चैनल, मैंने इंटरनेट लिया जहाज के अंदर, तो मैं फॉक्स की न्यूज देख रहा था, तो बाल्टीमोर से एक ग्यारह साल का बच्चा सतारह गाड़ियां उसने चोरी की, सेवनटीन कार्स। ये आप फॉक्स के गूगल करके देख लें, उस पर न्यूज के ऊपर मौजूद है। ग्यारह साल का बच्चा जो भी गाड़ी चलाने की सलाहियत नहीं रखता, सतारह गाड़ियां उसने चोरी की, उसको छोड़ दिया गया। ये फ्यूचर है दिस ऑफ दिस कंट्री। मैं उतरता गया हूं एयरपोर्ट के आगे, तो वही टूटा एयरपोर्ट है, टूटे पुलिस, इमिग्रेशन और कस्टम्स के लोग रूड, बदतमीज, और airport crippling, crippling airport, dirty, nasty. जहां से मैं अबू धाबी, दुबई और दिल्ली एयरपोर्ट देख के आया, चंडीगढ़ देख के आया हूं, मुझे वहां फ्यूचर नजर आ रहा है, पैसे की रेल पेल नजर आती। चीमा साहब, मैं पहले जिंदगी के अंदर I'm a very practical person, मैं ज्यादातर कंट्री जब ट्रैवल करता था इंटरनेशनल, मुझे एयरपोर्ट से पता चल जाता था इस मुल्क की इकानमी का क्या है। लोगों के कपड़ों से, लोगों के चेहरों से, लोगों के सूट केसेस से पता चल जाता है इस कंट्री की इकानमी क्या है।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Sajid Tarar साहब का पूरा एक्सपीरियंस और उनकी बातें आपको काफी पसंद आई होंगी, जहां पे उन्होंने खूब तारीफ की हमारे प्यारे देश भारत के बारे में, अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर किया कि भारत और भारतीयों के साथ उनके जो वार्तालाप है, उनका जो एक्सपीरियंस है वो कैसा रहा। आपने देखा Sajid Tarar साहब जो है वो भारत के अलग-अलग शहरों में गए। सबसे पहले जो उन्होंने शुरुआत की दिल्ली से, फिर वो इंदौर गए, फिर वो चंडीगढ़ गए, फिर वो अमृतसर गए और पूरा एक्सपीरियंस उन्होंने अपना बताया कि भारत में उनको बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा और भारतीयों से मिलके वो काफी ज्यादा इंप्रेस हुए। और एक बात Sajid Tarar साहब ने बहुत इंटरेस्टिंग की, किसी भी देश की इकोनॉमी को पहचानना हो तो वहां के लोगों के चेहरे देखिए, वहां का इंफ्रास्ट्रक्चर देखिए, वहां की बिल्डिंग्स देखिए और वहां की मेहमान नवाजी देखिए। तो आशा करता हूं Sajid Tarar साहब को भारत का जो हॉस्पिटैलिटी है, जो हमारी मेहमान नवाजी है, वो पसंद आई होगी। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है, इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।